हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम यहाँ पर डेली जो कि तीन बजे यहाँ पर मॉडल पेपर सोल्व करा जा रहा है। सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद। चलिए आवाज़ मिल पा रही है दोस्तों सभी को? चलिए आवाज़ मिल पा रही है तो एक बार जल्दी से सभी लोग क्लियर करिए, थम्सअप कर दीजिए, जय हिंद लिख दीजिए और इसके बाद हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। चलिए आ रही है, चलिए रेडी। चलिए दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, मौर्य अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से जो निर्भर थी वो किस पर निर्भर थी? चलिए बताइएगा कि मौर्य अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से जो निर्भर थी वो किस पर निर्भर थी। यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है, देखिए काफ़ी लोग यहाँ पर प्रयास कर रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर ए नंबर है, आपकी कृषि व्यवस्था अर्थात कृषि अर्थव्यवस्था पर थी। ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर है, राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसने अठारह सत्तावन के विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों को सहायता प्रदान नहीं की थी? चलिए यहाँ पर बताना है कि निम्नलिखित में से किसने अठारह सत्तावन के विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों को सहायता प्रदान नहीं किया। टू को ऑप्शन दीजिएगा, टू को ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो देखो भाई यहाँ पर ग्वालियर के सिंधिया थे, इन्होंने हेल्प की थी, हैदराबाद के निजाम ने भी किया था, भोपाल के सिकंदर बेगम ने किया था, लेकिन अवध की बेगम हजरत महल ने नहीं किया है। अर्थात ऑप्शन जो आपका बी नंबर है यहाँ पर राइट हो जाएगा। जो आपकी बेगम जी थी वो आपकी कहाँ से, लखनऊ से यहाँ पर अपना मोर्चा संभाले हुए थे। तो ऑप्शन जो आपका बी नंबर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि ब्रिटिश भारत सरकार ने बंगाल के विभाजन को लागू करने का जो निर्णय है इसकी घोषणा कब किया था? चलिए ब्रिटिश भारत में बंगाल के विभाजन को लागू करने के निर्णय की जो घोषणा किया वो कब किया? यहाँ पर जो ऑप्शन बनेगा राइट क्या हो जाएगा? देखिए थ्री का ऑप्शन बनेगा बी नंबर है उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर राइट हो जाएगा। और अगर आपसे पूछे प्रभावी कब हुआ था तो ये प्रभावी हुआ था सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को ये क्या हो गया था, प्रभावी हो गया था, ठीक है। घोषणा पूछे तो आपको भी लगाना है। अगर ये पूछ ले कि ये पूरी तरीके से जब लागू हुआ ये कब हुआ था, है ना, प्रभावी हुआ तो सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को हुआ था, ठीक है। और यही घटना को इतिहास में बंगाल विभाजन या बंग भंग के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, सारनाथ वह पवित्र स्थान है जहाँ पर भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, वह निम्नलिखित के शहर के बहुत नज़दीक है। तो चलिए बताइएगा जो सारनाथ है वो किसके नज़दीक आपका है? तो यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन डी नंबर है आपका वाराणसी, जिसका भी ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा वाराणसी। और इन्होंने अपना पहला जो आप कह सकते हैं कि प्रवचन दिया था वो आपके सारनाथ में दिया था, जिसे कहा जाता है धर्मचक्र प्रवर्तन। क्या कहते हैं? धर्मचक्र प्रवर्तन। और इसी के बाद बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार प्रारंभ हो गया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि वह कौन से कवि और संत हैं जिन्होंने रामायण का एक दूसरा संस्करण रामचरितमानस लिखा था।
चलिए, वो कौन से कवि और संत है जिन्होंने रामायण का दूसरा संस्करण रामचरितमानस लिखा? यहाँ पर फाइव का ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर। देखो इसके पहले भी हमने इस क्वेश्चन को पढ़ा दिया गया है। यहाँ पर डी हो जाएगा आपका तुलसीदास, इसका आंसर राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के पहले या प्रारंभिक चरण को या चरण को जो कहा जाता है, क्या कहा जाता है? चलिए सिक्स का ऑप्शन क्या बनेगा? चलिए देखिए आपका जो आंसर बनेगा यहाँ पर देखो अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच ये हो जाता है, इसे उदारवादी कहते हैं। ऑप्शन बनेगा क्या? यहाँ पर सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। उदारवादी इसलिए कहते हैं क्योंकि इस समय जो आपके थे नरमपंथी थे। क्या? नरमपंथी थी इस कारण से। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना जो किया था वो कब किया था? चलिए महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की जो स्थापना की वो कब की थी? यहाँ पर सेवन नंबर में तो देखो यहाँ पर जब रॉलेट आया था उन्नीस उन्नीस, उसके विरोध में सत्याग्रह आंदोलन चालू किया गया था और महात्मा गांधी ने फरवरी उन्नीस उन्नीस में बंबई में सत्याग्रह आश्रम या सभा की स्थापना किया था। तो यहाँ पर सत्याग्रह सभा जो आपका है ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर है फरवरी उन्नीस सौ उन्नीस। याद रखिए इन्होंने उन्नीस उन्नीस में बंबई में सत्याग्रह सभा की स्थापना की। तो ऑप्शन बनेगा क्या? सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि 1917 का चंपारण, देखिए आपको याद होगा कि 1917 में कौन सा आंदोलन था। यहाँ पर देख सकते हैं आठ का ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर चंपारण, जो कि सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह माना जाता है। तो ऑप्शन जिसका आ रहा है यहाँ पर डी नंबर है बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि अठारह सौ छियासठ में भारत के संदर्भ में चर्चा करने और भारतीय कल्याण को बढ़ावा देने के लिए ब्रिटिश सार्वजनिक अधिकारियों को प्रभावित करने के लिए लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का जो आयोजन किया था वो किसने किया था? लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किया था किसने? तो देखो अठारह सौ छियासठ में किया था किसने? चलिए दादा भाई नौरोजी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। दादा भाई नौरोजी ऑप्शन ए नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले भारतीय नेता कौन थे? भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले भारतीय नेता इनमें से कौन थे? तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन बी हो जाएगा आपका राजा राम मोहन राय। क्या बनेगा? राजा राम मोहन राय। और इन्हें कह सकते हैं कि आधुनिक भारत का अग्रदूत भी कहा जाता है, क्योंकि ये पहले भारतीय थे जिन्होंने सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन प्रारंभ किया था। तो ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर भी नंबर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है थल समीर कब चलती हैं? थल समीर जो है कब चलती हैं? यहाँ पर ग्यारह का ऑप्शन क्या बनेगा? चलिए तो थल समीर जो चलती हैं ये तटीय क्षेत्रों में होने वाली एक हवाएं हैं, है ना, मतलब देखा जाए मनोरंजक हवा का एक दृश्य रूप होता है। तो ये ऑप्शन है आपका ये नंबर रात्रि के समय चलती हैं। रात्रि के समय ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर ये नंबर राइट हो जाएगा। क्लियर है भाई? चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है?
मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? बारह का ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो ये कहाँ पड़ता है ऑप्शन? चलिए असम, बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी हो जाएगा मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? आपके असम में है, जो कि बारपेटा जिले में आपका स्थित है, आपके असम में। यहाँ पर बाघ आरक्षित क्षेत्र आपका है, मतलब बाघ संरक्षित क्षेत्र आपके हैं, और भी आपके जंतु पाए जाते हैं जैसे हाथी, चीता, जंगली सुअर आदि भी यहाँ पर मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आपका सही है? कौन सा युग्म आपका सही दिया गया है तेरह नंबर में? तो यहाँ पर देखो दिया गया है कि माउंट डायलोडो कह रहा है दक्षिण अंडमान द्वीप में है। तो देखो यहाँ पर जो गड़बड़ी है आपकी, देखिए सही आपसे पूछा है तो सैडल पीक, देखिए जो सैडल पीक आपकी है वो कहाँ पर है? अंडमान द्वीप में है। मतलब इसका जो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी हो जाएगा, जो डी नंबर आपका है ये राइट हो जाएगा डी नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों के तलछट से बनी होती है जिसमें पोटास अधिक लेकिन फास्फोरस कम होता है? चलिए ऐसा बताना है, ऐसी नदियाँ बताना है कि नदियों के तलछट से बनी होती है, है ना, जिसमें पोटास अधिक होता है लेकिन फास्फोरस जो होता है वो कम होता है। तो ये मिट्टी होती है जलोढ़ मिट्टी। इसका जो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बन जाएगा सी नंबर, इसका राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि शहर और उनकी विशिष्टताओं का सही मिलान यहाँ पर करना है कि आपका जो सही जवाब इनमें से हो जाएगा क्या हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर में कुछ इस प्रकार से आपसे दिया गया है। तो कह रहा है मुरादाबाद जो जाना जाता है चमड़ा कपड़ा के लिए जाना जाता है क्या? तो ये तो आपको नहीं पढ़ाया गया भाई, मुरादाबाद ये चमड़े के लिए तो आपका है नहीं है, है ना। फिर इसके बाद देखा जाए तो फिरोजाबाद कांच व उत्पाद के लिए ये तो आपका सही हो जाएगा। कानपुर पीतल के लिए तो भाई कानपुर मुरादाबाद के लिए इसका मतलब ये भी गड़बड़ हो गया। हाथ वाराणसी हाथ हस्तकला और आपके हथकरघा के लिए है, मतलब यहाँ पर जो ऑप्शन बनेगा वो आपका दो और चार बनेगा, जो कि ऑप्शन थर्ड नंबर आपका राइट हो जाएगा। दूसरा और चौथा आपका सही है क्योंकि मुरादाबाद आपका पीतल के लिए होगा और यहाँ पर चमड़ा के सामान के लिए कानपुर है। इस कारण से ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कौन सा क्षेत्र होता है? चलिए भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कौन सा क्षेत्र है सोलह नंबर में। सोलह का ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर देखिए कृषि क्षेत्र जो आपका है इसे भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कहा जाता है। ऑप्शन बनेगा क्या यहाँ पर डी नंबर राइट हो जाएगा। अब देखो आपको हमने बताया है कि लगातार आप लोग क्लासें लेते रहेंगे तो हर एक क्वेश्चन आपको लगेगा कि इसको तो हमने अभी अभी पढ़ा था, और आपके जवान में हर एक क्वेश्चन रट जाएंगे। गारंटी है कि आप लोग यहाँ पर एक महीना अगर समय देते हैं तो एक महीना में हर एक क्वेश्चन आपको लगेगा कि ये तो हमको आता है, ये भी आता है, ये भी आता है। मतलब इतनी अच्छी बेहतरीन आपकी तैयारी हो जाएगी। बस यहाँ पर एक महीने अगर आप लोग लगे रहेंगे, थोड़ा सा आप मेहनत कर लेंगे तो समझो कि आपके बेहतरीन नंबर आपके आ जाएंगे। जो आपने टारगेट सोचा है वो टारगेट से ज़्यादा ही नंबर आपके आ जाएंगे। चलिए यहाँ पर दिया गया है इकोनॉमिक सर्वे किसके द्वारा प्रकाशित होता है। इकोनॉमिक्स जो सर्वे होता है वो किसके द्वारा प्रकाशित होता है। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, चलिए जवाब देना है सत्रह नंबर में। तो देखिए सत्रह नंबर में काफ़ी लोग जवाब दे रहे हैं सी नंबर। देखिए भाई यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो कि ऑप्शन है यहाँ पर सी नंबर इसका राइट हो जाएगा। क्या बनेगा, सी नंबर इसका राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। और आर्थिक समीक्षा है ना, आर्थिक समीक्षा द्वारा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष हुई थी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना पूछा गया दोस्तों, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा।
चलिए यहाँ पर नोट करिएगा अठारह नंबर में, तो यहाँ पर देखिए 1935 में कब की गई थी? 1935 में इसकी स्थापना की गई थी। और अगर आपसे पूछे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अर्थात आरबीआई की जो राष्ट्रीयकरण किया गया तो वो कब किया गया था? राष्ट्रीयकरण किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। कब किया गया था? उन्नीस सौ उनचास का इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदत्त समयावधि में वस्तुओं के निर्यात के मूल्य और आयात के मूल्य के मध्य के अंतर को क्या कहा जाता है? तो चलिए बताइएगा कि वस्तुओं के निर्यात के मूल्य और आयात के मूल्य के मध्य अंतर को कहते क्या हैं, इसे क्या कहा जाता है? तो देखो एक ऑप्शन और आपका छुपा हुआ है, इसे व्यापार संतुलन कहते हैं। क्या बोलते हैं? व्यापार संतुलन। ऑप्शन बनेगा डी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहाँ पर कह रहा है न्यूनतम समर्थन मूल्य जो होता है होता है ये किसके द्वारा अनुशंसित किया जाता है? चलिए न्यूनतम समर्थन मूल्य जो आपसे एमएसपी है वो किसके द्वारा अनुसंधित किया जाता है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए आपका कृषि लागत और मूल्य आयोग ऑप्शन कहाँ पर दिया है? ऑप्शन दिया गया है सी नंबर है, कृषि लागत और मूल्य आयोग, इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, उस राष्ट्रपति का नाम बताएँ जो संसद में एक बिल वापस करने के लिए राष्ट्रपति की शक्ति का उपयोग करने वाले पहले व्यक्ति आपके बने थे। मतलब ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्होंने संसद में बिल वापस करने के लिए राष्ट्रपति की शक्ति का उपयोग करने वाले ये पहले आपके व्यक्ति थे। राष्ट्रपति के पास तीन वीटो पावर होती हैं, तीनों ने अपने वीटो पावर का भी प्रयोग कर दिया था। यहाँ पर इक्कीस को ऑप्शन क्या बनेगा? चलिए ऑप्शन आ रहा है बी नंबर बिल्कुल सही है, ज्ञानी जैल सिंह इनका आंसर है राइट हो जाएगा। ज्ञानी जैल सिंह इनका आंसर है बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है भारत प्रथम भारतीय सामान्य चुनावों को वर्ष में आयोजित किया गया था। प्रथम भारतीय सामान्य चुनाव इनको जो आयोजित किए गए थे कब किए गए थे? तो आपकी उन्नीस सौ इक्यावन बावन में किए गए थे, जो कि ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि संविधान का उल्लंघन करने के लिए किसके निष्कासन को महाभियोग की प्रक्रिया से आरंभ किया जाता है। अगर ये संविधान का उल्लंघन करते हैं तो इनके निष्कासन को अर्थात इनको हटाने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया आरंभ की जाती है। तो ये देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर राष्ट्रपति, क्या हो जाएगा राष्ट्रपति, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। पहले यहाँ पर दोनों सदन मिलकर एक बटे चार यहाँ पर पारित करते हैं, इनको सूचना देते हैं, फिर दोनों सदन से दो बटे तीन अगर पारित हो जाता है तो महाभियोग के यहाँ पर लग जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए थे, कितने मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए थे, यहाँ पर जवाब देना है। तो चलिए नोट करिएगा चौबीस नंबर में चौबीस को ऑप्शन क्या बनेगा। चलिए चौबीस को ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर देखिए दो लोग दो प्रकार के जवाब आ रहे हैं, दस और ग्यारह। देखो भाई आपको मालूम है यहाँ पर थे शब्द लगा है, इसका मतलब है पुरानी बात कह रहा है, मतलब जब ये शामिल किए गए थे तब आपके दस ही थे, ग्यारह नहीं थे। वर्तमान में ग्यारह हैं, लेकिन जब शामिल किए गए थे तब आपके दस ही थे। आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन दिया गया है कि किस याचिका के अंतर्गत न्यायालय, अवर न्यायालय या किसी अन्य प्राधिकारी के समक्ष लंबित किसी मामले को उच्चतर प्राधिकारी या न्यायालय में स्थानांतरित करने का आदेश देता है? तो यहाँ पर देखिए 25 नंबर में जो ऑप्शन है यहाँ पर राइट हो जाएगा सी नंबर, ये होता है उत्प्रेषण। मतलब उत्प्रेषण के बारे में ये जो आपको लिखा गया है, ये उत्प्रेषण जो आपकी है, जो आपकी रिट होती हैं, वही आपके रिट है उत्प्रेषण, उसमें ये सब चीज़ आपकी दी गई हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित रोगों में से कौन सा रोग फफूंद से कारण होता है? फफूंद या फंगस के कारण होता है, यहाँ पर जवाब देना है। राइट आंसर में से क्या हो जाएगा? चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आ रहा है तो भाई वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा जितने लोग बाद में जुड़े हैं, ठीक है। चलिए देखिए 26 नंबर में, 26 की अगर बात कर लें तो ऑप्शन यहाँ पर बन जाएगा क्या? दांत बिल्कुल सही जवाब है, दांत खाज खुजली, है ना। ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर डी हो जाएगा। दांत को हम लोग रिंग भी कहा जाता है, है ना, जो कवक और फफूंद से कह सकते हैं, कवक ये कह सकते हैं फफूंद की वजह से होता है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, डी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम पूछा गया है 27 नंबर में। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पर होता है बायोटिन। क्या होता है, बी नंबर बायोटिन, इसका जो आंसर है राइट हो जाएगा, बायोटिन हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर विटामिन एच भी कहते हैं, याद रखिए ये जो विटामिन बी सेवन है ना, इसे विटामिन एच भी कहा जाता है, याद रखिए। कभी कभी मॉडल पेपर मिल भी जाता है विटामिन एच किसे कहते हैं, तो याद रखिए विटामिन बी सेवन को ही विटामिन एच के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिए। और इसकी कमी से क्या होते हैं, बाल गिरने लगते हैं, ठीक है, चर्म रोग हो जाता है। और अगर इनको पूर्ति करना है तो गेहूं, ईस्ट और अंडा खाना जरूरी होता है। तो इस प्रकार से ये भी पॉइंट आपको नोट कर लेना है। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि मानव शरीर का कौन सा भाग ऑस्टियोपोरोसिस से प्रभावित होता है। यहाँ पर देखिए ऑस्टियोपोरोसिस दिया है, ऑस्टियो मतलब होता है क्या, यहाँ पर देखो अस्थि मतलब होता है हड्डियाँ, क्या होता है हड्डियाँ, हड्डियाँ से अगर बदले तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है डाटा बुक भारत में जानवरों, वनस्पतियों और कवकों की दुर्लभ और लुप्त प्राय प्रजातियों के दस्तावेजीकरण के लिए स्थापित एक राजकीय दस्तावेज है। तो यहाँ पर देखिए आपका जो उनतीस नंबर है वो उसका ऑप्शन सी हो जाएगा red data book. Red data book में जो अभी आपकी वनस्पतियाँ हैं या किसी प्रकार की दुर्लभ प्रजातियाँ हैं वो आपके धीरे धीरे क्या हो रही हैं, लुप्त हो रही हैं, तो उनको यहाँ पर केस में रख देते हैं रेड डाटा बुक में, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित कोशिकाओं का कौन सा भाग पशु कोशिकाओं में नहीं होता है। निम्नलिखित कोशिकाओं का कौन सा भाग पशु कोशिका में नहीं होता है। देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये आपके कोशिका भित्ति में, इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है कोश जो आपका कोशिका भित्ति है, तो इसका ऑप्शन बनेगा यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। मतलब जो पशु कोशिकाओं में कोशिका भित्ति और लवक जो होते हैं ये कोशिकांग में नहीं पाए जाते हैं, अर्थात कोशिकांग नहीं पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, क्या आपसे एरविकुलम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है। चलिए बताइएगा, एरविकुलम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है, इकतीस नंबर जवाब दीजिए। चलिए एरविकुलम राष्ट्रीय उद्यान ये केरल में है दोस्तों, याद रखिए इदुक्की जिला है, इदुक्की जिले में है, ऑप्शन आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, इलाहाबाद में इनमें से कौन सा मेला मनाया नहीं जाता है।
इलाहाबाद में इनमें से कौन सा मेला नहीं मनाया जाता? यहाँ पर नहीं शब्द आपको दिया गया है। तो देखो यहाँ पर आपसे दिया गया कुंभ मेला, माघ मेला, अर्ध कुंभ मेला, लेकिन बैसाख मेला यहाँ पर नहीं है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि फयाज खान द्वारा स्थापित रंगीला घराना किस स्थान पर स्थित है? फयाज खान द्वारा स्थापित रंगीला घराना किस स्थान पर स्थित है? यहाँ पर तैंतीस नंबर में। तो ऑप्शन आपका सी नंबर आपके आगरा में है। कहाँ पर आपके? ये आगरा में इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। और यह घराना हिंदुस्तानी क्लासिकल संगीत का घराना भी कहा जाता है, ठीक है। और इस घराने के पहले गायक जो थे वो आपके गोपाल माने जाते हैं। कौन? गोपाल माने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, हरीश चंद्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? हरीश चंद्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? चौंतीस का ऑप्शन डी हो जाएगा आपका इलाहाबाद में, अर्थात प्रयागराज में स्थित है। इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर डी नंबर है राइट हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, इनमें से कौन सी प्रमुख एजेंसियों में से एक नहीं है जो कि उत्तर प्रदेश में भारी मात्रा में अनाज भंडार में शामिल है? चलिए यहाँ पर बताइए कि कौन सी ऐसी मुख्य एजेंसी नहीं है जो कि उत्तर प्रदेश में भारी अनाज में भंडारण भंडारण में शामिल है। देखिए पैंतीस नंबर में, देखिए यहाँ पर आपका जो आपका दिया है एफ सी आई ये भी शामिल है, ठीक है ना। यहाँ पर आपका एस डब्ल्यू सी भी है, डी डब्ल्यू सी भी है, लेकिन एफ डी आई जो आपका है एफ डी आई ये आपका शामिल नहीं है, है ना। मतलब इसको एफ डी आई को इसमें शामिल नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि एफ डी आई मतलब होता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश होता है, जो अपने भारत में कोई हेल्प करता है, अर्थात उसका पैसा अपने भारत में लगा होता है, तो इसे एफ डी आई कहते हैं, जो कि ऑप्शन बी नंबर है, ये आपका अनाज से भंडारण में आपका शामिल नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण अनाज फसलों के रूप में उल्लेख करता है? तो उत्तर प्रदेश में जो महत्वपूर्ण आपकी फसलें हैं वो आपकी कौन सी हैं? चलिए देखिए आपका यहाँ पर ऑप्शन दिया है चावल, गेहूँ, जमीन, अखरोट। तो जमीन अखरोट तो भैया आपको होता नहीं है, है ना। यहाँ पर देखिए ऑप्शन डी चावल, गेहूँ, बाजरा और मक्का। ऑप्शन जिसमें से जो आपका राइट हो जाएगा कौन हो जाएगा? यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर डी नंबर इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कौन सा क्षेत्र है? तो यहाँ पर सैंतीस नंबर में क्या बनेगा? तो यहाँ पर कृषि क्षेत्र है। ऑप्शन क्या बनेगा? डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है सिंगापुर की मुद्रा कौन सी है? सिंगापुर की मुद्रा बताना है अड़तीस नंबर में। चलिए जवाब दीजिए, सिंगापुर की मुद्रा क्या है? डॉलर है। याद रखिए यहाँ पर आंसर भी हो जाएगा सिंगापुर डॉलर। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर भी नंबर है राइट हो जाएगा। लगभग देखा जाए तो पचपन रुपए के बराबर ही चलता है सिंगापुर जो डॉलर है, अपने यहाँ से तुलना की जाए तो। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा दिन केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है? चलिए बताइएगा, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल अर्थात सीआरपीएफ, तो इसका जो स्थापना दिवस है सत्ताईस जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है, सत्ताईस जुलाई, जो कि ऑप्शन क्या है यहाँ पर डी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है आपसे योग का वर्णन निम्नलिखित में से किस वेद में किया गया है? योग का वर्णन किस वेद में किया गया है? चालीस नंबर में। चलिए योग का वर्णन जो हुआ है दोस्तों याद रखिए ऋग्वेद में किया गया है। किसमें? ऋग्वेद में किया है। इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। और ऋग्वेद में ही जो आपकी देवी देवता है इनका भी वर्णन मिलता है, अर्थात ईश्वर की जो प्रस्तुति है वो भी आपके किसमें मिलती है? आपके ऋग्वेद में ही मिलती है, याद रखिएगा, ठीक है। और क्लियर है आपका? चलिए, यजुर्वेद, यजुर्वेद में क्या है भाई? यजुर्वेद में क्या है? यजुर्वेद में यज्ञ की जो विधियां हैं, यज्ञ की जो मंत्र हैं, कर्मकांड है, वो आपको मिलते हैं। साम का मतलब गायन होता है, तो सामवेद में यहाँ पर संगीत से संबंधित है। और अथर्ववेद जो आपका है आपसे आयुर्विद्या से है, किसे? आयुर्वेद से आपका है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है, अंतरिक्ष में प्रथम पुष्पित फूल पुष्प आपका कौन सा है? अंतरिक्ष में प्रथम पुष्प जो आपका है ये आपका कौन सा है जो पुष्पित हुआ था? चलिए भाई बताइएगा आंसर क्या हो जाएगा। देखिए इकतालीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? आंसर बनेगा आपका ये नंबर जीनिया। क्या नाम है इसका? याद रखिए कि 2016 में नासा के वैज्ञानिकों ने जीनिया का फूल ये सर्वप्रथम अंतरिक्ष में खिलाया था, याद रखिएगा। इससे पूर्व 2015 में रेड लोटस का पौधा अंतरिक्ष में उगाया गया था। ठीक है, किसका पौधा? रेड लोटस का पौधा अंतरिक्ष में उगाया गया था। आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित करने वाले पहले व्यक्ति इनमें से कौन थे? चलिए बयालीस नंबर का ऑप्शन क्या बनेगा? तो यहाँ पर आंसर सी हो जाएगा। याद रखिए सुभाष चंद्र बोस जी की ऑप्शन सी हो जाएगा। हर एक मॉडल पेपर में क्वेश्चन देखने को आपको मिलता है, क्योंकि आपका सिलेबस ही इतना छोटा है कि घूम फिर के आपके क्वेश्चन वहीं से आपके बनेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर पोटला पैलेस जो कि एक सात मंजिल भवन है, ये किससे संबंधित है? पोटला पैलेस जो कि एक सात मंजिला भवन है, ये किससे संबंधित है? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी नंबर आपके याद रखिए दलाई लामा से। किससे संबंधित है? याद रखिए तिब्बती जो आपकी राजधानी ल्हासा है उसमें स्थित हैं जो आपके तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा है ना, जो कि शीतकालीन निवास स्थान है उनका। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? बी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है कि अनुभवी स्वतंत्रता सेनानी, लेखक और शिक्षाविद के एम मुंशी ने निम्नलिखित में से किस संगठन की स्थापना की थी? जो आपके के एम मुंशी हैं, इन्होंने उन्होंने किस संगठन की स्थापना किया था? चलिए यहाँ पर जो आंसर है क्या हो सकता है? चलिए देखिए चवालीस का जो ऑप्शन है यहाँ पर बी हो जाएगा भारतीय विज्ञान भवन। क्या हो जाएगा? याद रखिए भारतीय विज्ञान भवन इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर बी नंबर राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है मेगस्थनी जिन्होंने भारत के बारे में प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका लिखी वह मूल रूप से किस देश के थे? मतलब आपसे पूछा गया है जो आपके मेगस्थनी थे है ना, जो कि मौर्य साम्राज्य में सेल्यूकस निकेटर के मतलब है ना भेजा था उन्होंने, यूनान के निवासी थे। क्या? यूनान, इसका जो ऑप्शन बनेगा यूनान, लेकिन यूनान को हम लोग बोलते हैं ग्रीस। क्या बोलते हैं? ग्रीस। तो ऑप्शन क्या बन जाएगा? बी नंबर इसका राइट हो जाएगा। इन्होंने यहाँ पर मौर्य साम्राज्य में भेजा था और इन्होंने इंडिका नामक पुस्तक भी लिखा था। ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बताइएगा कि निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय नेता हैं जिन्होंने poverty and un British rule India नामक यहाँ पर पुस्तक लिखा है? यहाँ पर एक क्वेश्चन भी आपने बहुत बार पढ़ा होगा, गलती किसी से नहीं होना चाहिए। यहाँ पर जो आपका छियालीस नंबर है राइट क्या हो जाएगा? चलिए देखिए निष्कासन का सिद्धांत नहीं कहते हैं है ना, इन्होंने धन निष्कासन का सिद्धांत भी दिया था। याद रखिए दादा भाई नौरोजी ने धन निष्कासन का सिद्धांत जो दिया था अपनी इसी पुस्तक में आपका दिया था। तो यहाँ पर आंसर सी हो जाएगा दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन बनेगा क्या? सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है कि भारत के इन पड़ोसी देशों में से कौन सा देश गलत तरीके से अपने राष्ट्रीय खेल से मेल खाता है? सैंतालीस नंबर में आपको बताना है। यहाँ पर देखो दिया गया है अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान आपका दिया गया है मुल्कबाजी, ठीक है। बांग्लादेश दिया है क्रिकेट, ये बताइए बांग्लादेश जो आपका है तो बांग्लादेश में कबड्डी खेली जाती है, क्या कबड्डी खेली जाती है? और यहाँ पर देख सकते हैं जो ऑप्शन है बी नंबर गलत हो जाएगा। भूटान में तीरंदाजी, नेपाल में वॉलीबॉल, ऑप्शन देखिए बी नंबर गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान अर्जेंटीना के लियोनल मेसी के साथ सक्रिय खिलाड़ियों के बीच सर्वाधिक गोल करने वाले दूसरे अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी आपके कौन हैं? तो देखिए इनका नाम है सुनील छेत्री, है ना, सुनील छेत्री इनका जो ऑप्शन है यहाँ पर आपका हो जाए बी नंबर। ये भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान है, याद रखिए। और अब तक देखा जाए तो सड़सठ से ज़्यादा गोल कर चुके हैं। सर्वाधिक गोल करने वाले जो आपके कह सकते हैं सक्रिय फुटबॉलर की सूची में जो नंबर हमें आता है वो आपके लियोनल मेसी आता है, उसके बाद इनका स्थान आता है, तो ऑप्शन इसका भी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि डीआरडीओ द्वारा विकसित निम्नलिखित में से कौन सी मिसाइल हवा से हवा में मार करने के लिए एक मिसाइल बनी है। चलिए दोस्तों यहाँ पर जवाब देना है। पहली बार जुड़ रहे हैं तो भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। हर एक आपके यहाँ पर प्रकाशन आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है ना। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो शेयर लाइक सपोर्ट जरूर करिएगा। देखिए यहाँ पर डीआरडीओ द्वारा विकसित की गई, इसका नाम है यहाँ पर अस्त्र नाम है। क्या नाम है? अस्त्र। इसका जो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर सी हो जाएगा कि अस्त्र दृश्य सीमा से परे हवा से हवा में मार करने वाला एक प्रक्षेपास्त्र जिसे डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया था। आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन दिया गया है, भारतीय सशस्त्र सेनाओं द्वारा पाकिस्तान से हाजी पीर की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? हाजी पीर की लड़ाई जो लड़ी गई थी वो आपकी कब लड़ी गई थी? चलिए हाजी पीर ये भारत में ये पड़ता है, याद रखें। और ये 1965 में उस समय भारत के प्रधानमंत्री जो थे लाल बहादुर शास्त्री थे, है ना। ताशकंद के समझौता के बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। मतलब ऑप्शन जो आपका है 1965 इसका आंसर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, दिगंत में कौन सी संधि है? चलिए बताइएगा दिगंत में जो संधि है वो आपकी कौन सी है? छिहत्तर नंबर। चलिए छिहत्तर का ऑप्शन देना है, आपका जो राइट आंसर बनेगा इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए दिगंत में जो संधि है वो आपकी कौन सी है? ऑप्शन देखिए आपका बनेगा यहाँ पर आपका व्यंजन संधि, क्योंकि जब इसे आप तोड़ेंगे, इसे आप जब तोड़ेंगे तो निकलेगा दिक धन अंत। क्या निकलेगा? दिक धन अंत, और का में डैश लगेगा जो कि एक व्यंजन में ही लग सकता है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? सी नंबर है। वृक्ष का पर्यायवाची इनमें से कौन सा है? चलिए सेवेंटी सेवन में वृक्ष का पर्यायवाची इनमें से क्या हो सकता है? चलिए देखिए आपका यहाँ पर दिया गया है प्रसून दिया गया है, पादप है, किन्नर है और आपका हेम है। सिंपल सी बात है कि जो ऑप्शन बी नंबर आपका दिया है पादप, है ना, तो आपका जवाब हो जाएगा क्या? बी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है भौतिक के लिए विलोम शब्द में से क्या हो जाएगा? भौतिक का विलोम पूछा गया है और भौतिक का विलोम होता है आध्यात्मिक। क्या होता है? आध्यात्मिक होता है, याद रखिए आध्यात्मिक होता है, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है ऐहिक का तात्पर्य इनमें से क्या होता है? ऐहिक का तात्पर्य इनमें से पूछा गया, ऐहिक मतलब इस लोक से, है ना, ऐहिक मतलब इस लोक से जो संबंध रखने वाला होता है उसे ऐहिक कहते हैं। और जो सांसारिक ना हो, अर्थात यहाँ पर ये कह सकते हैं जो इस लोक से संबंध रखने वाला हो, तात्पर्य पूछा गया है तो यही आंसर आपका हो जाएगा इस लोक से संबंध रखने वाला। आगे बढ़ते हैं, स्त्रीलिंग पुल्लिंग का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? यहाँ पर देखिए अस्सी नंबर में तो देव का देवी, मामा का मामी, कांत का कांति दिया गया है। अब आप ही बताइए गड़बड़ी इसमें है तो कहाँ गड़बड़ी है? चलिए क्वेश्चन नंबर अस्सी आप सभी को जवाब देना है। यहाँ पर जो स्त्रीलिंग पुल्लिंग का जो जोड़ा है वो गड़बड़ी जो आपकी है किसमें है? चलिए यहाँ पर आंसर लॉक करिएगा।
चलिए सी नंबर देखिए यहाँ पर कांता दिया गया है, काफ़ी लोग यहाँ पर कांता कह रहे हैं जो कि बिल्कुल सही है। कांत का कांतिनी होता है, कांत का होता है कांता, क्या होता है? कांता होता है, ये आपका सही होता है, इसलिए ये गड़बड़ आपका है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे दिया गया है जो कि उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, मतलब आपको यहाँ पर क्या करना है, अब आपको ध्यान मुद्रा में आराम से बिल्कुल पढ़ना है, ठीक है। जितना हम आपको पढ़ा रहे हैं इसको नोट करते जाइएगा और टेलीग्राम में भी आप लोग जुड़ जाइएगा, ठीक है। और वीडियो आई जितने लोगों को पसंद आया है, जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं, सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर ध्यान से सुनते जाइएगा। देखिए उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, तो यहाँ पर घास के मैदान है और आपके यहाँ पर स्थान है। उष्णकटिबंधीय मैदान कौन होते हैं? जो आपकी भूमध्य रेखा के आसपास होते हैं, साढ़े तेईस ये है, ये वाले एरिया में है ना, और आपके इस वाले एरिया में जो साढ़े तेईस होते हैं वो आपके उष्णकटिबंधीय होते हैं। और यहाँ पर जो आपके साढ़े तेईस और साढ़े छाछठ वाले होते हैं वो आपके होते हैं शीतोष्णकटिबंधीय। तो ऐसे एरिया में जो आपसे ये रेखा गुजरती है, भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा के बीच वाला एरिया होता है, ये उष्णकटिबंधीय होता है। तो यहाँ पर देखो सवाना घास के मैदान ये अफ्रीका में है, उष्ण में पड़ता है तो क्या हो जाएगा? अफ्रीका। कंपोज घास का मैदान आपके ब्राजील में है। लानोस घास के मैदान कहाँ पर है? वेनेजुएला में। ये घास के मैदान कैसे हैं आपके? उष्णकटिबंधीय है, तो इनको नोट कर लीजिएगा। अगला पॉइंट आपसे दिया गया है शीतोष्ण घास के मैदान। अब शीतोष्ण घास के मैदान में देखिए पंपास घास के मैदान ये ब्राजील में, अर्जेंटीना में और आपकी उरुग्वे में पड़ते हैं। प्रेरी घास के मैदान आपकी उत्तरी अमेरिका में पड़ते हैं। अब आपको मालूम है कि वो अमेरिका जो आपका है कहाँ पड़ेगा? यहीं तो पड़ेगा इस वाले में, साढ़े तेईस और साढ़े छाछठ में। तो वहाँ पर कैसा होगा? शीतोष्ण घास के मैदान होंगे। तो ऑप्शन देखिए आपका प्रेरी हो जाएगा उत्तरी अमेरिका। डाउन्स कहाँ मिलते हैं? तो ऑस्ट्रेलिया में, और ऑस्ट्रेलिया भी कहाँ पर है? नीचे है, तो भी हो जाएगा शीतोष्ण। अगला विल्ड घास के मैदान तो दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका में। स्टेपीज घास के मैदान आपके यूरेशिया में पड़ता है। अगला है केंटबरी, केंटबरी जो आपके हैं वो आपके न्यूजीलैंड में, और पुस्ताज आपके घास के मैदान आपके हंगरी में है। इन दोनों को आप लोग नोट करिएगा, अदर तो आप लोग पढ़ लिए होंगे, जब दो आपके छूटे जा रहे हैं तो उनको भी रट लीजिएगा कि केंटबरी आपके न्यूजीलैंड में और पुस्ताज कहाँ पर है? आपके हंगरी में है। आगे आते हैं दूसरे पॉइंट में, यहाँ पर देखो आपसे दिया गया है विशेषता और आपकी झीलें। तो विश्व की सबसे ऊंची झील जो आपसे पूछा है वो कौन सी है? चलिए विश्व की सबसे ऊंची झील यहाँ पर देखो दिया गया है तिलिचो झील, आपके दिया है तिलिचो झील। चलिए तो ये पॉइंट क्या सही है क्या भाई? विश्व की सबसे ऊंची झील जो आपकी है, तो क्या ये पॉइंट आपका सही दिया गया है क्या? क्यों भाई? विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है आप लोग पहले बताइएगा। यहाँ पर जो लिखा है उसके अनुसार जवाब मत दीजिए, अपने हिसाब से बताइए कि जो आपने पढ़ा है उसके अनुसार बताइए क्या आंसर आपका राइट होना चाहिए कि विश्व की सबसे ऊंची झील जो आपकी वो कौन सी है। टिटकाका है आपकी कौन सी हो सकती है? टिटकाका आप लोग जवाब दे रहे हैं। चलिए टिटकाका, चलिए देखो यहाँ पर जो आपकी ये गई है इसको हम काट दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन लेकिन यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं जो होगा वो कौन होगा, तो याद रखिए ठिसो सिकरू क्या है, याद रखिएगा ठिसो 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 सुकरू, सुकुरो, सुकुरो या सुकुरो कह देते हैं, ठिसो सुकुरो, ये विश्व की सबसे ऊंची झील है, याद रखिए। कौन सी? ठिसो सुकुरो, ये आपके तिब्बत के पठार में पाई जाती है, तिब्बत के पठार में आपकी है ठिसो सुकुरो। अब यहाँ पर आपसे पूछने का तरीका होता है ये कि विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित नौकायान झील, क्या बोल दें, नौकायान झील अगर बोल देता है तब आपको टिटकाका झील लगाना है। ये ऑप्शन के अनुसार होता है, याद रखिए हमने बता दिया ऑप्शन के अनुसार। अगर ऑप्शन में ठिसो सिकुरो नहीं है तो आप लोग यहाँ पर क्या बोलेंगे, टिटकाका ही लगाएंगे। लेकिन अगर आपसे बोल देता है कि विश्व की सबसे ऊंची नौकायान झील कौन सी है तब आपको टिटकाका बताना है। अगर टिटका मतलब नौकायान नहीं लगाता है तब आपको ठिसरो सिकुरो जो कि आपके तिब्बत के पठार में है, सबसे ऊंचा पठार आपका यही है तिब्बत का पठार, ठीक है ना। तो दोनों को तरीका होता है अलग। जब यहाँ पर नौकायान पूछे तो आपको टिटकाका, और जब आपका टिटकाटा टिटकाका नहीं लगाता है और ऑप्शन में ठिसो सुक्रो दे देता है तो आपको ठिसरो सुक्रो लगाना है। क्लियर है? चलिए यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है विश्व के सबसे निचले भाग में स्थित झील कौन सी है। चलिए बताइए का विश्व की सबसे निचले भाग में जो झील है वो आपकी कौन है, मृत सागर झील हो जाएगी। अगला आपसे यहाँ पर दिया गया है, कह रहा आपसे विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो ये कैस्पियन सागर है। अच्छा ये बताइए जो कैस्पियन सागर है ये कैसी झील है, मीठे पानी की झील है या खारे पानी की झील है, कैसी झील है बताइए। विश्व की सबसे बड़ी जो झील है कैस्पियन सागर, ये मीठे पानी की है या खारे पानी की है? तो याद रखिए ये खारे पानी की, अगर ये भी पूछ ले कि विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है तो भी आपको बताना है यहाँ पर कैस्पियन सागर ही आपको बताना है, ठीक है ना। क्लियर है? यहाँ पर अगला आपसे दिया गया है कि विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है, तो गहरी झील कौन सी हो जाएगी, बैकाल झील, जो कि कहाँ पर है, आपके रूस में है। अगला विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, जब मीठे पानी की झील पूछ ले तब आपको बताना है सुपीरियर झील, जो कि आपके अमेरिका में है। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे सर्वाधिक खारे पानी की झील, देखो यहाँ पर दिया गया है सर्वाधिक खारे पानी की झील पूछा गया है। अगर बड़ी पूछ लेता तो आप लोग कैस्पियन में जाते, लेकिन यहाँ पर जब ये पूछ लिया है कि सर्वाधिक खारे पानी की झील तो आपके लेक वन कहाँ पर है, तुर्की में है, ठीक है। चाहो तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले भी सकते हो। हर चीज़ हर समय टेलीग्राम पे डिपेंड मत हुआ करें, डिपेंड हुआ करें क्लास में कि अगर आपको पीडीएफ लंबी होती है जो स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते हैं तो मत लीजिएगा, लेकिन जो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो प्रेजेंट टाइम उसको ले लीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ आपको रात में पढ़ते हैं तब तक उसका रिवीजन भी कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए देखो यहाँ पर आपसे दिया है सर्वाधिक खारे पानी की झील, तो आपकी लेक वन तुर्की हो जाएगा। फिर दिया गया है सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित आपका नौकायान झील, देखिए आपको दे दिया गया है, है ना, यहाँ पर वही चीज़ आपको दे दिया गया है, तो आपका क्या हो जाएगा, टिटकाका झील हो जाएगा, है ना। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया गया है अगला पॉइंट पर्वत शिखर दिया गया है, पर्वत शिखर। तो ये देखिए माउंट एवरेस्ट अगर पूछे, माउंट एवरेस्ट जो पर्वत है आपके है कहाँ पर, माउंट एवरेस्ट पर्वत कहाँ पर है, तो आपके देखिए नेपाल में है। केटू गाडविन ऑस्टिन जो आपके कहाँ पर है, भारत में है, जो कि पोक पाक में है, मतलब कह सकते हैं पाकिस्तान जो गुलाम वाला है उसमें है। कंचनजंगा आपके देखिए कहाँ पर है, तो आपके भारत नेपाल बॉर्डर में, अर्थात ये कह सकते हैं भारत में है, आपके सिक्किम में, कहाँ पर, आपके सिक्किम में है। अगला है आ, लो लोहोत्से, ये आपके नेपाल में है। मकालू पर्वत शिखर आपके कहाँ पड़ता है, तो नेपाल और आपके तिब्बत में पड़ता है, ठीक है ना। और आगे बढ़िए क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है विश्व के प्रमुख मरुस्थल में सहारा मरुस्थल, जो सहारा मरुस्थल है ये दक्षिण अफ्रीका के उत्तर पश्चिम में आपको स्थित है।
गोबी मरुस्थल आपके मंगोलिया और आंतरिक चीन के बीच में आपका स्थित है। अगला पॉइंट आपसे दिया गया है कालाहारी मरुस्थल, जो कि अफ्रीका में बोत्सवाना के पास है, वैसे इसका विस्तार काफ़ी जगह है। पेंटागोनिया का पठार अर्जेंटीना में पड़ता है। मोजियो मरुस्थल आपके दक्षिणी कैलिफोर्निया में है और कराकुम का जो मरुस्थल है वो आपके तुर्कमेनिस्तान में पड़ता है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है, कह रहा है सात महाद्वीपों के सर्वोच्च पर्वत शिखर। अब आपके सात पर्वत शिखर हैं और सब में पूछा जाए कि इस महाद्वीप का सर्वोच्च जो पर्वत शिखर है वो आपका कौन सा है, तो यहाँ पर आप लोग क्या कहेंगे, यहाँ पर आप लोग क्या कहेंगे? तो देखिए आपका एशिया जो आपका है एशिया, तो एशिया का सबसे ऊंचा जो आपका शिखर है वो माउंट एवरेस्ट है, है ना। अगला है यूरोप, तो यूरोप का पूछे तो क्या बताएंगे, यहाँ पर माउंट एल्ब्रुस बताएंगे। अगला अफ्रीका में पूछे तो अफ्रीका में क्या है, किलिमंजारो हो जाएगा। उत्तरी अमेरिका में पूछे तो आपका क्या हो जाएगा, माउंट डेनाली, क्या हो जाएगा, माउंट डेनाली हो जाएगा। दक्षिण अमेरिका में क्या हो जाएगा, माउंट एकांकगुआ हो जाएगा, क्या, माउंट एकांकगुआ हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया में है आपका माउंट कोस्कियू, है ना, माउंट कोस्किस्को। और आपका अंटार्कटिका में कौन है, तो यहाँ पर विंसन मैसिफ, ठीक है, विंसन मैसिफ। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है नदियाँ और नगरों के नाम दिया गया है। तो देखिए डार्लिंग नदी है ना, तो यहाँ पर इस नदी के किनारे आपका सिडनी है जो कि आपका ऑस्ट्रेलिया है। और यहाँ पर सेंट लॉरेंस नदी जो कि क्यूबेक आपके कनाडा है। और पोटोमैक नदी ये आपके वाशिंगटन में यूएसए जो आपका है। अगला है टेम्स नदी, तो भाई टेम्स नदी की अगर बात करते हैं तो आपका लंदन बसा हुआ है। सीन नदी आपका पेरिस हो जाएगा। हडसन नदी न्यूयॉर्क, अर्थात जो न्यूयॉर्क है वो आपके हडसन नदी किनारे है। और टिग्रिस नदी, तो टिग्रिस नदी किनारे आपका बगदाद है। टाइबर नदी के किनारे आपका रोम बसा हुआ है जो कि इटली में है। इरावती नदी, यहाँ पर इरावती नदी हो जाएगा। इरावती नदी को यहाँ पर म्यांमार की जीवन रेखा कहा जाता है। इरावती नदी को यंगून हो जाएगा। अगला है डेन्यूब नदी अगर बोले डेन्यूब, तो डेन्यूब याद रखिए, डेन्यूब किनारे वियना आपका जो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रिया वो आपका बसा हुआ है। स्प्री नदी आपके बर्लिन नदी किनारे, मतलब स्प्री नदी बर्लिन शहर के किनारे आपका है। मास्कोपा जो आपका है मास्को नदी, सॉरी मतलब मास्को जो आपका शहर है वो मास्कोपा के किनारे है। यहाँ पर देख सकते हैं नई दिल्ली, नई दिल्ली आपके यमुना में, और कराची सिंधु नदी, और लाहौर आपके पाकिस्तान में, ठीक है, मतलब रावी में। तो इस प्रकार से ये पॉइंट आपका हुआ। और इसके बाद यहाँ पर देखिए विश्व के प्रमुख बांध और नहरें दी गई हैं। तो यहाँ पर देखो आपका बांध और आपका नदी, तो आसवान बांध किस नदी पर है? आसवान बांध जो है वो किस नदी पर है? तो आपकी नील नदी पर है, है ना। करीबा बांध किस नदी पर है? तो आपकी जाम्बेजी नदी पर है, ठीक है ना। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? तो आपकी सतलज नदी पर है, ठीक है। और अगला है हूबर बांध, तो हूबर बांध कहाँ पर है? कोलोराडो नदी पर है। और रोगन बांध जो आपका है बक्स नदी जो कि किर्गिस्तान में है। और हीराकुंड बांध किस पर है? तो आपके महानदी पर आपका है। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, पॉइंट आपसे दिया गया है सौर मंडल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट आपके दिए गए हैं। सूर्य से सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? तो आपका बुध ग्रह है। सबसे दूर स्थित पूछे तो आपका वरुण ग्रह हो जाएगा। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह पूछ ले तो आपका बृहस्पति हो जाएगा। अगला है सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह पूछे तो आपको बुध बताना है। वलय युक्त अर्थात रिंग युक्त आपका जो ग्रह है वो कौन सा है? तो आपका शनि है। और सर्वाधिक तीव्र गति से परिक्रमा करने वाला जो आपका ग्रह है वो आपका कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए आपका बुध हो जाएगा। क्या? सर्वाधिक तीव्र गति से परिक्रमा करने वाला जो ग्रह है वो आपका बुध ग्रह हो जाएगा। ये तो याद है कि नहीं?
कोई नई चीज़ तो आप नहीं पढ़ रहे हैं भाई, बुध वाला जो आपको पॉइंट पढ़ा है, ये कोई नई चीज़ तो आप नहीं पढ़ रहे हैं भाई। <clears throat> बताइए, सर्वाधिक तीव्र गति से परिक्रमा करने वाला जो ग्रह है वो आपका बुध ग्रह, ये सही दिया है कि नहीं दिया गया है? बताइए जल्दी से बताइए, जितने लोग जुड़े हैं सभी लोग बताइए कि ये जो पॉइंट लिखा है आप पहली बार पढ़ रहे हैं या सही लिखा है या नहीं लिखा है। चलिए सही है, अट्ठासी दिन सही है। चलिए बिल्कुल सही है। देखिए यहाँ पर हमने आपको बताया था कि यहाँ पर जो सूर्य है और सूर्य के पास जो भी ग्रह होंगे उनमें जो आपके कह सकते हैं कि आकर्षण वाला होगा, मतलब जो एक बोलते हैं एक फोर्स होता है वो ज़्यादा होता है। तो जो भी आपका कह सकते हैं ग्रह सूर्य के प्रति, सूर्य के पास होगा वो आपका सबसे तेजी यहाँ पर घूमेगा। तो यहाँ पर आंसर आपका बुध वाला हो जाएगा। अगला है कम गति से परिक्रमा करने वाला है, तो भाई सबसे लास्ट में जो होगा वही होगा। अगला है कि ग्रह जिन पर सूर्योदय पश्चिम दिशा में होता है, तो पश्चिम दिशा में होता है ये आपके शुक्र पर और आपके अरुण पर ये होता है। क्यों? क्योंकि ये उल्टा घूमते हैं। जैसे पृथ्वी जो आपके होते हैं, पृथ्वी जो होती है वो कैसे घूमती है, पृथ्वी जो घूमती है वो कैसे घूमती है, पश्चिम से पूरब। लेकिन ये जो घूमते हैं वो पूरब से पश्चिम घूमते हैं, शुक्र और अरुण। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर देखो दिया गया है, कह रहा आपसे कि समान घूर्णन और परिक्रमण वाला जो अवधि वाला जो ग्रह है वो कौन सा है। कह रहा है समान घूर्णन और परिक्रमण, अर्थात तो ये जो आपका खुद घूमता है, है ना, ये जो आपका शुक्र है खुद घूमता है और सूर्य का परिक्रमा लगभग देखा जाए बराबर समय में ही करता है। सर्वाधिक उपग्रहों वाला जो आपका ग्रह है वो कौन सा है, तो सर्वाधिक उपग्रह वाला कौन सा है, आपका शनि हो जाएगा। सर्वाधिक तापांतर वाला तो आपका बुध है, है ना, दिन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, रात में बर्फ जम जाती है, ऐसा स्थिति यहाँ पर है। अगला है भोर का तारा किसे कहते हैं, तो आपका शुक्र कहते हैं। शाम का तारा किसे कहते हैं, तो शुक्र कहते हैं। सर्वाधिक चमकीला तारा कौन है, तो आपका शुक्र हो जाएगा। क्लियर है, क्लियर हो गया भाई। तो बस इस प्रकार से ये क्लास आपकी कंप्लीट होती है। तो वीडियो पसंद आया है तो एक बार वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा जितने लोग जुड़े रहे हैं, ठीक है। और नए रहे हैं तो आप लोग जय हिंद लिखकर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद।